नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel your legal rights में। मैं हूं एडवोकेट विश्वनाथ चौधरी। दोस्तों, आज हम बात करेंगे सौ रुपये के stamp पेपर पर दो दोस्तों के बीच में एक एग्रीमेंट हो रहा है पैसे को लेन देन के बाबत कि मेरा दोस्त है, उसको पैसे की ज़रूरत है और मैं उसको पैसे उधार दे रहा हूँ रिकॉर्ड बना के, एग्रीमेंट करके, उसका सहमति लेके कि ये मेरा दोस्त है, इसको किसी चीज़ की ज़रूरत पड़ गई है पैसे की और उस काम के लिए मुझसे इतने पैसे उधार ले रहा है, इतने समय के लिए रहा है, इस माध्यम से मैं इसको दे रहा हूँ, इस अकाउंट से दे रहा हूँ, इस अकाउंट में ले रहा है। ये सारे प्रूफ हैं, इतने समय के लिए दिया जा रहा है, किस माध्यम से दिया जा रहा है, कैश दिया जा रहा है तो उसकी रसीद तैयार की जा रही है, यानी एक लेन देन का पूरा ब्यौरा है हमारे पास। और अब वो टाइम भी पूरा हो गया जिस टाइम के लिए उसने हमसे पैसा लिया था, लेकिन अब वो पैसा नहीं दे रहा है, तो उसके खिलाफ कौन सी धारा लगेगी? दोस्तों, अगर पैसे के लेन देन के बाबत कोई एग्रीमेंट है तो वो एग्रीमेंट आईपीसी यानी इंडियन पीनल कोड की किसी भी धारा के अंदर कवर नहीं होगा। उसकी जो लाइबिलिटी बनेगी पैसे को रिकवर करने की या उससे वापस लेने की, वो बनेगी सिविल सूट के माध्यम से। आईपीसी की धाराएं कब लागू होती? जब उसने हमसे किसी एग्रीमेंट करता, हमें किसी चीज़ का लालच देता या विश्वास में रख के हमारे संग धोखा करता कि ये चीज़ मैं दे दूंगा, अभी आप इतना अमाउंट दे दो और आगे चल के मैं ये आपको अरेंज करा दूंगा, और उसको हमें नहीं देता, यानी रिटर्न में एक एग्रीमेंट हो जाता। मान लीजिए छोटे से एग्जाम्पल के तौर पे एक प्लॉट है, उसकी कीमत बीस लाख रुपए, दो लाख रुपए देकर उसने एग्रीमेंट कर लिया कि जी अगले महीने कब्जा दे दूंगा और उससे अगले महीने रजिस्ट्री करा दूंगा। ऐसे ही बोल बोल के वही एग्रीमेंट उसने दस लोगों के साथ और कर लिया। तो यानी हमने तो खरीदा, हमारे साथ तो चीटिंग हुई हुई, साथ में दस बीस लोगों के साथ और हो गई। तो तब उसके खिलाफ चार सौ बीस, चार सौ छः और अगर और भी लोग इन्वॉल्व हैं तो एक सौ बीस बी के तहत उसके खिलाफ पर्चा दर्ज होगा धोखाधड़ी का, क्योंकि एक प्रॉपर्टी का लालच दे के पचासों में उसने बेच दी, यानी एक प्रॉपर्टी से पचास लोगों के साथ चीटिंग कर ली। अब इस केस में क्या होगा, जहाँ पर रजामंदी के साथ हम पेमेंट कर रहे हैं, इस केस के अंदर सूट फॉर रिकवरी फाइल होगी। उसको फाइल करने के लिए तीन साल तक का समय है, लिमिटेशन जो है। अगर लास्ट के के टाइम में अगर कोई पेमेंट हो गई है तो जिस दिन पेमेंट हुई है उस दिन से लिमिटेशन फिर आगे बढ़ जाएगी, यानी कॉज ऑफ एक्शन फिर अराइज हो जाएगा और तीन साल तक वो जो लिमिटेशन है फिर एक्सटेंड हो जाएगी, यानी कंटिन्यूटी आ गई है ट्रांजैक्शन के बीच में। अब इसको पैसे रिकवर करने का क्या माध्यम रहेगा? पहले तो आप उसको एक लीगल नोटिस के माध्यम से एक वार्निंग दे सकते हैं कि भाई इतने इतने पैसे आप पर निकलते हैं, आपने जो समय लिया था वो पूरा हो चुका है और ये पैसा मुझे आप लौटा दें। उसके बाद अब जितना भी अमाउंट आपने उसको दिया है वो दावा फाइल करने के लिए आपको कोर्ट के अंदर फीस जमा करनी पड़ेगी, जिसे कोर्ट फीस बोलते हैं। वो एक तरह की स्टाम्प ड्यूटी के तौर पे आपको पे करनी होगी। मान लीजिए कोई आप एक लाख रुपए तक का अगर कोई दावा डाल रहे हैं तो आप एक लाख तक के लिए आपको कोई पाँच छः हज़ार रुपये आपको पे करना होगा। अगर एक लाख तक के रुपये आप, हर स्टेट के अंदर कोर्ट फीस की परसेंटेज अलग अलग है। एक एवरेज के तौर पर मैं आपको बता रहा हूँ कि अगर दिल्ली राज्य के अंदर कम है, हरियाणा के अंदर थोड़ी ज़्यादा, यूपी के अंदर और कम है, राजस्थान में अलग है, यानी हर स्टेट के जो कोर्ट फीस का जो क्राइटेरिया है वो अलग अलग परसेंटेज है। एक एवरेज के तौर पर अगर आप एक लाख रुपए की रिकवरी मांगते हैं या चार लाख की या तीन लाख की मांगते हैं तो तीस हज़ार रुपये करीब आपको पेमेंट करनी पड़ सकती है कोर्ट फीस के माध्यम से। वो पैसा आपको रिफंडेबल हो जाएगा, सेटलमेंट होता है तो रिफंडेबल हो जाएगा, केस विड्रॉ करते हैं तो रिफंडेबल हो जाएगा, जीतने के टाइम पे वो पैसा रिफंड नहीं होगा आपका। इसके लिए ध्यान रखें तीन साल तक की लिमिटेशन है। आशा करते हैं दोस्तों हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपके काम आएगी। फिर एक नई जानकारी के साथ आपसे दोबारा मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।